में राम नाम का जप करें। दरबार का नियम है लहसुन प्याज बंद रखना है। अब आप पूछोगे कब तक?
जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम, जय हनुमान। दोस्तों, लोग अक्सर इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि बागेश्वर धाम की अर्जी लगाएं तो मांस, मंदिरा, प्याज, लहसुन को छोड़ें या नहीं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रही हूँ कि बागेश्वर धाम की अर्जी लगाएं तो हम लहसुन प्याज को छोड़ें या नहीं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो हमारे सनातन परिवार का हिस्सा बनने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, वैसे तो आप सभी लोग जानते हैं कि अपने घर में जब भी हम कोई पूजा पाठ करते हैं तो उसमें जो भोग लगाते हैं उसमें हमेशा प्याज और लहसुन वर्जित होती है। हम प्याज और लहसुन का भोग कभी भी भगवान को नहीं लगाते हैं। तो बात आती है कि जब बागेश्वर धाम जी की अर्जी लगाएं तो प्याज लहसुन को कब तक छोड़ें। तो दोस्तों, आपको ना संकल्प लेना है कि आप कितने दिन उसे छोड़ सकते हैं। आपको जितने दिन का भी आप संकल्प लें, वैसे तो जब तक आपकी इच्छा पूरी ना हो तब तक आपको प्याज लहसुन और मांस मदिरा का यूज़ करना ही नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप किसी ऐसे परिवार में रहते हैं जहां पर आप उसको नहीं छोड़ सकते तो उसके लिए आपको बस एक काम करना है। तो दोस्तों, आपको संकल्प लेना है। आप जितने दिन का भी संकल्प लें उतने दिन आप मांस मदिरा, लहसुन और प्याज का सेवन ना करें। उसके बाद कन्या पूजन करके कन्याओं को खाना खिलाने के बाद आप लहसुन प्याज का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन मांस मदिरा का उपयोग आप जब भी नहीं करेंगे। अब बात आती है कि लहसुन और प्याज का परहेज क्यों है। दरअसल वैसे तो लहसुन और प्याज जो होती हैं ये एक औषधि के रूप में काम आती हैं, लेकिन अगर हम बात करें तो ये स्वभाव से गर्म होती हैं, ये तामसी भोजन में आती हैं और अगर हम पूजा पाठ के दौरान या हम कोई संकल्प लेते हैं तब हम माँ लहसुन और प्याज का सेवन करते हैं तो ये हमारे मन को एकाग्र नहीं होने देते। तामसी भोजन होने की वजह से हमारा मन इधर उधर भटकता रहता है और हम जिस काम को करते हैं उसमें हमारा मन नहीं लगता। इस इसलिए दोस्तों, आप जितने दिन का भी संकल्प लें उसे जब तक आप रखें आप प्याज और लहसुन का सेवन ना करें। उसके बाद कन्या भोजन कराकर आप लहसुन और प्याज का सेवन कर सकते हैं। लेकिन ज़िंदगी में बस एक चीज़ का ध्यान रखिए कि सबसे बड़ी चीज़ होती है विश्वास। अगर आपको बालाजी पर, बागेश्वर धाम पर विश्वास है तो आपकी जो भी इच्छा है वो ज़रूर पूरी होगी, और जहाँ पर संशय होता है वहाँ पर इच्छाएं कभी भी पूरी नहीं होती हैं। आप विश्वास रखें, रोज़ाना ऐसे ना करें कि आज इसकी पूजा कर ली, यहाँ काम पूरा नहीं हुआ तो किसी और की पूजा कर ली, वहाँ पूरा नहीं हुआ तो किसी और की कर ली। हमेशा विश्वास रखें, और क्योंकि विश्वास में इतनी बड़ी शक्ति होती है कि बड़े से बड़े चट्टान को भी हिला देती है। और ये तो हमारे प्रभु जी हैं, ये हमारी बातों को क्यों नहीं मानेंगे।
तो दोस्तों, बस आपको अर्जी लगाने के बाद ये छोटा सा नियम करना है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में जय बागेश्वर धाम लिखना मत भूलिएगा। जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम, जय हनुमान।